रोहित शर्मा को Team India का नया वनडे कप्तान बनाया गया है। इससे पहले रोहित को Indian T twenty international team की कप्तानी भी मिली थी और इसके साथ ही रोहित युग की शुरुआत भी हो गई है। Team India का साउथ अफ्रीका दौरा बतौर स्थायी वनडे कप्तान रोहित का पहला बड़ा असाइनमेंट होगा। इस दौरे पर Team India तीन मैचों की वनडे सीरीज खेलेगी और इसके साथ ही शुरू होगी रोहित की चुनौतियां। Team India के कप्तान के आगे तमाम चुनौतियां होती हैं और रोहित भी इनसे बच नहीं पाएंगे। तो चलिए रोहित की कप्तानी का टेस्ट शुरू होने से पहले आपको बताते हैं कि उन्हें किन पांच बड़ी चुनौतियों से पार पाना होगा। पहली चुनौती, शिखर धवन या केएल राहुल। सबसे बड़ा सवाल यह है कि रोहित शर्मा का जोड़ीदार कौन होगा, शिखर धवन या फिर केएल राहुल। 2013 से रोहित और धवन Team India के लिए ओपनिंग कर रहे हैं और कामयाब भी रहे हैं। अब तक रोहित धवन की जोड़ी ने भारत के लिए 110 पारियों में ओपनिंग की है, लगभग 46 की एवरेज से 4978 रन जोड़े हैं। इस दौरान दोनों बल्लेबाजों ने 17 शतकीय और 15 अर्धशतकीय साझेदारियां की। Sourav ganguly और सचिन तेंदुलकर के बाद रोहित धवन भारत की सबसे सफल ओपनिंग जोड़ी हैं। वहीं केएल राहुल के साथ रोहित शर्मा ने सिर्फ 11 पारियों में बल्लेबाजी की है और इस दौरान इन्होंने 90 की एवरेज से 5 बार शतकीय साझेदारियां की हैं। रोहित राहुल ने एक बार अर्धशतकीय साझेदारी भी की है। एवरेज के मामले में किसी भी सलामी जोड़ी में ये सबसे ज़्यादा है। अब रोहित ही तय करेंगे कि उनको किसके साथ ओपनिंग करनी है। वैसे भी शिखर धवन 2023 वनडे विश्व कप तक 38 साल के हो जाएंगे। ऐसे में राहुल का पलड़ा थोड़ा भारी लग रहा है। दूसरी बड़ी चुनौती, नंबर चार कौन? Team India के लिए लंबे वक्त से नंबर चार अबूझ पहेली है। युवराज सिंह के संन्यास के बाद भारत को परफेक्ट नंबर चार बल्लेबाज नहीं मिला है। इस दौरान मैनेजमेंट ने सुरेश रैना, अंबाती रायुडू, दिनेश कार्तिक, केएल राहुल, ऋषभ पंत, श्रेयस अय्यर जैसे कई प्लेयर आजमाए, लेकिन ये सभी असफल रहे। इन दिनों नंबर चार पर सूर्य कुमार यादव का नाम आगे आ रहा है। हालांकि सूर्या ने नंबर चार पर सिर्फ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में बल्लेबाजी की है। सूर्या से पहले अय्यर नंबर चार पर खेलते थे। इस पोजीशन पर बल्लेबाजी करते हुए श्रेयस अय्यर ने 12 पारियों में 42 के एवरेज से चार सौ तिरसठ रन बनाए हैं। इस दौरान उन्होंने एक शतक और चार अर्धशतक लगाए हैं। अय्यर के अलावा पंत को भी नंबर चार पर खिलाया गया है। पंत ने इस दौरान आठ पारियों में 28 के एवरेज से 230 रन बनाए हैं। सिर्फ एक पचासा लगा है। ऐसे में द्रविड़ और रोहित को ये तय करना होगा कि उनका प्रॉपर नंबर चार खिलाड़ी कौन है, क्योंकि हम देख चुके हैं 2019 के वनडे वर्ल्ड कप में प्रॉपर नंबर चार ना होने की वजह से हमारा नुकसान हो गया था। तीसरी चुनौती, फिनिशर कौन? धोनी के रहते हुए हार्दिक पंड्या को फिनिशर के तौर पर देखा जा रहा था। हार्दिक पंड्या फिनिशर की भूमिका में जंचे भी, उन्होंने अपने दम पर टीम को कुछ मुकाबले जिताए भी, लेकिन ऐसे मैच बहुत ज़्यादा नहीं है। नंबर पाँच पर पंड्या का स्ट्राइक रेट 124 का है और नंबर छः पर 111 का। हालांकि उनका लेटेस्ट हाल ये है कि उन्हें Team India में जगह ही नहीं मिल पा रही। फिनिशर की भूमिका में ऋषभ पंत के नाम पर भी कई बार चर्चा हुई है। नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करते हुए पंत ने छह पारियों में दो सौ चौवन रन कूटे हैं, बयालीस का एवरेज और एक सौ सैंतालीस का स्ट्राइक रेट। जी हाँ, ओडीआई में एक सौ सैंतालीस का स्ट्राइक रेट। जाहिर बात है कि डेथ ओवर्स में ऋषभ पंत और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाते हैं और तो और पंड्या की तुलना में ऋषभ पंत के आंकड़े भी बेहतर हैं। ऐसे में मैनेजमेंट और कप्तान रोहित को अपना फिनिशर तय करने में भी काफ़ी सोच विचार करना होगा। चौथी बड़ी चुनौती विराट कोहली। विराट कोहली की कप्तानी में Team India को 19 में से 15 वनडे सीरीज में जीत मिली, सिर्फ चार वनडे सीरीज हम हारे। कोहली ने पंचानवे वनडे मैचों में Team India की कप्तानी की, पैंसठ जिताए, सत्ताईस में हारे, विनिंग परसेंटेज सत्तर का रहा। आंकड़े बताते हैं कि विराट कोहली की कप्तानी में Team India का खूब दबदबा रहा। अब रोहित के सामने कोहली की विरासत को संभालने और उसे आगे ले जाने की चुनौती होगी। हालांकि मैदान पर कोहली भी रहेंगे और उनसे भी रोहित इनपुट ले सकते हैं, लेकिन इस मामले में एक और बात देखने लायक है, कोहली से कप्तानी छीन कर रोहित को दी गई है। ऐसे में मनमुटाव की बात से पूरी तरह इनकार नहीं किया जा सकता। रोहित के लिए अब कोहली को संभालना भी एक चुनौती होगी। पांचवी और आखिरी चुनौती 2023 का one day world cup. Rohit Sharma the captain के सामने सबसे बड़ा चैलेंज विश्व कप जिताने का है। 2023 विश्व कप को ध्यान में रखकर ही रोहित शर्मा को वनडे का कप्तान बनाया गया और वनडे विश्व कप से पहले रोहित के पास लगभग 22 महीने का समय बाकी है। इस समय में उन्हें 2023 वनडे विश्व कप के लिए टीम तैयार करनी होगी। वनडे विश्व कप से पहले रोहित को ऑस्ट्रेलिया में होने वाले 2022 के टी ट्वेंटी विश्व कप में भी Team India को लीड करना ही है। एक तरह से रोहित का ये पहला और सबसे बड़ा असाइनमेंट है, क्योंकि उन्हें द्विपक्षीय सीरीज जिताने के लिए कप्तान नहीं बनाया गया है। ये काम तो विराट कोहली भी कर ही रहे थे और बेहतर ढंग से कर रहे थे। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल विश्व कप के लिए रोहित के पास 10 महीने का टाइम बाकी है। देखने वाली बात होगी कि जिस उम्मीद से रोहित को BCCI ने जिम्मेदारी सौंपी है वह उस पर खरे उतर पाते हैं या नहीं, क्योंकि कोहली के साथ-साथ रोहित का भी यह आखिरी वनडे विश्व कप होने वाला है। नमस्ते, मेरा नाम सूरज है, कैमरे के पीछे विजय थे। आपके लिए स्टोरी लिखी थी हमारे साथी अविनाश ने। शुक्रिया।